दोस्तों, मैं मंजू हल्द्वानी, उत्तराखंड से। दोस्तों, वैसे तो गार्डन में हमें हमेशा ही काम होता है, पर अगर बारिशें हो जाएँ तो हमारे लिए काम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। बहुत सारे प्लांट की हमें जब कब से सोच रहे होते हैं, रिपोर्टिंग करना होता है, कोई भी काम जैसे छोटे छोटे सीडलिंग तैयार होती है, उनको नए नए पॉट देना होता है, तो बहुत सारे काम होते हैं। तो हमारे यहाँ भी बारिशें शुरू हो गई थी बीच में, अभी कल दो परसों कल बहुत अच्छी बारिशें हुई, तो मैंने भी बहुत सारे अपने काम जो हैं गार्डन में किए। मैंने क्या क्या काम किए आपको मैं क्या करके दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों, मेरी water lily ये कल ही मैंने रिपोर्ट की है। तो ये ऐसा था कि हमारे पास एक छोटा सा ये पॉन्ड टाइप का था, यहाँ पहले हमारे यहाँ गाय हुआ करती थी, गाय का खाना खाने के लिए थी ये। तो ये काफ़ी समय से ऐसे ही पड़ा हुआ था और मेरे water lily के प्लांट जो थे मैंने टब में लगा रखे थे। तो टब में मैंने उनमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स नहीं देख रही थी, क्योंकि गर्म होता था तो तब जो पानी था वो भी गर्म होता धूप पड़ने से। तो इसमें जो है सीमेंट का है ये, इसमें पानी ठंडा रहेगा और इस प्लांट के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो कल मैंने सुबह के समय अपने तीनों water lily के प्लांट को जो है इसमें शिफ्ट कर दिया। तो ये काफ़ी समय कल ये कल ही सेटल हो गया है। देखिए बारिशें इतनी हुई कि प्लांट कल ही कल मैं रिपोर्ट करके भी से, से उसमें सेट हो गया और जो है इसको स्पेस भी काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये अच्छा भी लगेगा। तो water lily मैंने पहले रिपोर्टिंग करी। ये मेरे champa के प्लांट है। champa के प्लांट जो है मैंने पाँच पाँच किलो के जो हमारे ग्रो बैग वगैरह होते, कट्टे वगैरह, उनमें पुराने में ग्रो कर रखे थे। तो इसके जो टब खाली हुआ मेरा water lily का, तो तीन प्लांट थे मेरे champa के और तीनों को मैंने रिपोर्ट कर दिया। नीचे मैंने इसमें जो है गार्डन वेस्ट भरा, ऊपर से जो है मैंने प्लांट को लगा दिया। प्लांट बिल्कुल अच्छी तरीके से चलने भी लग गया है। तो तीन मैंने अपने champa के प्लांट रिपोर्ट कर दिए हैं। काफ़ी अच्छे बड़े प्लांट हैं और जो स्पेस बच रहा है इतना बढ़िया, इस पर मैं अपने जो पर्सनल और पार्चुका है उनको विंटर के लिए सेव करूंगी, जिससे कि ऊपर की तरफ से जो है इसको शेड भी मिल जाए और नीचे मेरे प्लांट अच्छी तरह से बचे रहें और कुछ समय तक फ्लावरिंग भी करते रहेंगे इसमें। ये देखिए दोस्तों, ये गिलार्डिया के प्लांट है अपने ही गार्डन के। ये काम करने के कुछ दिन पहले कर लिया था। तो ये जो है इस तरीके से मैंने छोटे छोटे जो नर्सरी के जो पॉली बैग होते हैं उनमें शिफ्ट कर देती हूँ। जहाँ तहाँ जब ये प्लांट ग्रो हो जाते हैं, इनको अलग से एक पॉली बैग वगैरह मिल जाए, सॉइल मिल जाए तो ये अच्छे चलने जाते हैं। तो इनको गिलार्डिया के मेरे ये बहुत अच्छे प्लांट तैयार हो गए हैं, बहुत सारे प्लांट तैयार कर लिए मैंने। तो इनको इस तरह से रिपोर्ट करके रख रखा है। ये देखिए मेरे बारिश से बचाने के लिए मैंने किनारे पर लगा रखे हैं पॉइंटसेटिया के प्लांट है। अब सर्दियों में इनका सीजन आने वाला है। ये पिंक कलर का है, ये देसी वैरायटी का है और ये जो है रेड कलर का है। ये अभी कुछ ही दिन पहले मैं ऐसी कटिंग लाई थी और कटिंग मेरी लग गई थी, तो मैंने इनको जो है रिपोर्ट कर दिया है। मेरे पास पॉइंटसेटिया के चार प्लांट हैं। और ये देखिए, एक ये बड़ा प्लांट है, तो ये पिंक कलर का निकलेगा। आप इस पर पिंचिंग वगैरह करने की गलती नहीं करनी है, क्योंकि देखिए कोई भी प्लांट को घना बनाने का काम नहीं कर, जितना करना था इसमें कर दिया। ये कुछ दिनों के बाद जो है इनके जो लीफ हैं वो जिस वैरायटी के होंगे, या पिंक होंगे तो पिंक हो जाएंगे, रेड कलर के होंगे तो रेड कलर के हो जाएंगे, तो इसमें ये काम होने लग जाए। इसलिए अब इसकी पिंचिंग वगैरह नहीं करें। इनको जो है जिस तरह से बस अच्छी सॉइल देकर, इसका जो बड़ा प्लांट था तो मैंने इसको जो है बड़े प्लांट, पहले मैंने ये पॉली बैग वगैरह में संभाल रखी थी गर्मियों में।
ये देखिए स्पाइडर प्लांट का बहुत सुंदर प्लांट था तो इसी से मैंने साइड से निकाल कर अपने जो है दूसरी टोकरी भी तैयार कर दी। तो इसके जो रनर थे उनको मैंने इस तरह से दबा दिया। तो ये सब जो है मेरा एक ये नया प्लांट भी अच्छी तरह वैरायटी के हैं तो इनको भी रेडी कर दिया है। तो जो टोकरी खाली हो जाती है, ऐसे काम बहुत सारे होते हैं कि जो गर्मी में नहीं चलते, बहुत ठंड में प्लांट बिल्कुल अच्छी तरह सर्वाइव नहीं, और बारिशें कुछ जरा सी भी हो जाए तो प्लांट बहुत जल्दी उनके सक्सेस रेट जो है रिपोर्टिंग वगैरह के बहुत अच्छे चलते हैं। तो इस समय मैंने इस काम को भी कर दिया। कोई नए प्लांट खाली होते हैं तो प्लांटर को भरने का काम भी बहुत अच्छा इस समय हो जाता है। ये देखिए कितना बड़ा काम किया है। ये सारे मेरे सेकुलेंट, इनको बचाना कितना बड़ा टास्क होता है हमारे लिए। तो ये जो है मैंने थोड़ा थोड़ा इनको पानी भी दिया, बारिश सारे प्लांटर यहाँ से जितने प्लांट थे हटा के नीचे रखे। नीचे रखने के बाद जो है इनको थोड़ा थोड़ा बारिश का पानी दिया, फिर से इनको शिफ्ट कर दिया। ये देखिए ये जो क्रिसमस कैक्टस और ये बहुत सुंदर प्लांट होता है, ये भी जो है आपको मेरे देखिए नए नए सूट्स निकाल रहा है ये। तो ये आसानी से जो है इनको बड़ी तरह से मैनेज करके रख रखे हैं यहाँ पर, जिससे कि इन पर पानी ना पड़ जाए ज़्यादा तो बहुत मुश्किल होती है दोस्तों। कटिंग वगैरह लगा चुकी हूँ तो इनको सबको इस तरह से संभाल के रखा है। छोटे छोटे पॉट में जो है कितने सारे जो है मेरे सेकुलेंट अच्छी तरह से चल रहे हैं। हबर्दिया देखिए आप, एक से एक वेराइटी है। जिनके ज़्यादा प्लांट एक से ज़्यादा दो बन गए थे पॉट में, तो उनको शिफ्ट करके देखिए इस तरह से नए नए प्लांट भी भरे हैं। स्नेक प्लांट बहुत डिवाइड होता है तो इस समय जो होता है डिवाइड करके इसके नए नए प्लांट बना दिए। ऐसे ही एक से मैंने चार, एक पॉट में चार चार उग गए थे, तो ये किसी को गिफ्ट देने के लिए बहुत अच्छा आइटम होता है ये। तो इनको जो है मैंने एक जो है एयर प्यूरीफाई प्लांट भी होता है, तो इसलिए जो है इसके बहुत सारे प्लांट तैयार कर दिए हैं कल निकाल के एक से तीन चार, क्योंकि सर्वाइव रेट बहुत अच्छे हो जाएंगे इस समय। ये देखिए कितने सारे मैंने स्नेक प्लांट ग्रो कर दिए हैं, ये देखिए सब छोटे छोटे पॉट्स में। फाइलोडेंड्रन का ये प्लांट बहुत पहले लेके रखा था, तो इसको रिपोर्ट करना था। अब रिपोर्ट करने के लिए इसके साथ स्टिक चाहिए, तो कल ही जो है मैंने देखिए ये जो बोरी वगैरह पुरानी होती है इससे बहुत अच्छी स्टिक बन जाती है हमारी। और ये प्लांट जो है इसमें बहुत अच्छी तरह के देखिए इसमें एरियल रूट्स निकली हुई है, बहुत जल्दी इसके अंदर घुस जाएंगी। तो इसमें मॉइस्चर को होल्ड करने की बहुत अच्छी कैपेसिटी होती है पुरानी बोरी वगैरह में। तो उससे मैंने ये कल ही एक स्टिक तैयार करके अपने इसमें कुछ समय बाद तो दिखेगी ही नहीं, बस इसमें जो है ये बहुत जल्दी बढ़ जाएगी। इसी तरह से कुछ समय पहले ये देखिए बड़े पत्तों वाला मनी प्लांट था मेरा, ये देखिए कितना बड़ा पत्ता है इसका। तो इसको जो है मैंने देखिए ये बनाई और ये स्टिक पर चढ़ने भी लग गई है, क्योंकि ये बोरी वगैरह में जो है बारिश वगैरह में बहुत जल्दी इसके अंदर जो है एरियल रूट्स घुस जाती हैं और अच्छा मॉइस्चर मेंटेन रहता है, तो गर्मी भी रहे तो तब भी इसके लिए बहुत अच्छा रहता है ये। तो इसके लिए पुरानी बोरी वगैरह को ना फेंकें, उनसे मॉस स्टिक वगैरह बना सकते हैं। यहाँ देखिए दोस्तों मेरा कितना सुंदर प्लांट मेरा तैयार हो चुका है। ये ड्रेसिना महात्मा देखिए कितने प्यारे से कलर हैं। तो ये प्लांट में ये कमी लगती है मुझे, जब ये प्लांट बड़े होते जाते हैं, नीचे के पत्ते सूखते जाते हैं, प्लांट लंबी लंबी हाइट ले लेते हैं, वो सुंदर है। तो मैंने ऊपर की स्टिक को तोड़ के कुछ दिन पहले एक जो है नर्सरी पॉट में ग्रो कर दिए थे। तो मेरा जो ये प्लांटर जो है, बड़े प्लांटर में अच्छा प्लांट लगा हो तभी उस प्लांटर की खूबसूरती बढ़ती है। प्लांटर देखिए दोस्तों, मेरा बहुत बड़ा था ये प्लांटर, ये भी टूटा हुआ था, मैंने इसको टेप चिपका रखा है। देखिए जोमेटो वगैरह आते हैं, टेप चिपका रखा है और यहाँ से भी टूटा है, इसलिए जो है आयरन की एक वो लगा रखी है, पुरानी पत्ती पड़े, जिससे प्लांट को जो है आयरन भी मिलता रहेगा। तो इसमें जो है इसको रिपोर्ट कर दिया। तो ये देखिए बहुत अच्छा प्लांट जो है अब सर्दियों में जो है ये बहुत सुंदर अभी कलर निखर रहे हैं, बारिशों के हो गई तो फिर तो बहुत अच्छे तरह प्लांट जम जाता है। तो एक प्लांट को रिपोर्ट कर दिया, ऐसे पाँच छः प्लांट हैं एक साथ, तो एक साथ इनको लगा दिया है, तो ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। देखिए कॉस्मोस के प्लांट बड़े हो जाते हैं, इसमें मेरा कॉस्मोस लगा हुआ था पहले से पॉली बैग में, तो बड़े होने के बाद लंबाई खूब लंबी हो जाती है देसी वैरायटी। तो इसमें मेरे पास जो है मेरा जीनिया बहुत है, जीनिया की कटिंग जो है बहुत आसानी से चल जाती है। तो कल ही देखिए मैंने कटिंग लगाई है, उसमें से एक कटिंग थोड़ा सा झुकी हुई है क्योंकि आज बहुत तेज़ धूप है, और कटिंग देखिए कितनी फ्रेश लग रही है। तो ये बहुत आसानी से चल जाएँगी कटिंग इसमें, और इसमें फ्लावर साइज, कलिए सही, जो भी हो जैसा भी हो आप लगा सकते हैं इसको। ये देखिए दोस्तों, मेरे पास फर्न की बहुत सुंदर वैरायटी है। तो ये फर्न जो है इसमें बहुत डिवाइड होते हैं, तो इसको इंडोर में और शेड में बहुत अच्छे चलते हैं। बेतेज धूप में ये प्लांट ख़राब हो जाते हैं, तो इसलिए क्या कि हर प्लांट को हम शेड में दे नहीं सकते हैं। तो मैंने इसको अपने इंट्रेंस में लटका रखा है, तो इसके मेरे को कई प्लांट बनाने पड़ते हैं। अगर जिससे मेरा मदर प्लांट ख़राब भी हो जाता है तो मेरे पास प्लांट बचे रहते हैं, तो मैं इसको कुछ इंडोर में भी लगा के रखती हूँ। पहले तो देखिए इससे एक ये बन गया, तीन प्लांट बन गए, जबकि मैं नर्सरी वाले से बहुत छोटा सा एक पीस उसने मुझे दिया था। तो इतना अच्छा प्लांट है कि बहुत ज़्यादा बारिश से पसंद होती है इनको। मेरे जो सॉइल बनी होती है, सॉइल में डायरेक्ट नहीं होती है, उसमें मेरे गार्डन की सारी लीव्स वगैरह होती हैं, जिससे कि वो बहुत अच्छी इनको खाद लगती है, तो ये अच्छी ग्रोथ कर जाते हैं। तो ये बहुत दिन से मैंने एक पॉली बैग में शिफ्ट कर रखा था, इंडोर में लगाने के लिए एक प्लांट तैयार कर दिया। इसको मैं इंडोर में रखूँगी। अपनी वाइट कलर का पॉट है, वाइट कलर की पॉट पर इंडोर में ये लगे हुए प्लांट काफ़ी सुंदर दिखते हैं। पर्सनल पार्चुला के कई पॉट हमने अब खाली भी कर देने पड़ते हैं, क्योंकि बहुत सारे प्लांटर में हमने वो लगा दिए होते हैं। तो ये देखिए मैंने अपने पर्सनल पार्चुला का अपनी कटिंग से तैयार प्लांट शिफ्ट कर दिए। तो इसमें पहले पर्सनल पार्चुला को हटा के उनको मैं इन्हीं पॉट या तो अपने कंपोस्ट बिन में डालती हूँ, या फिर मैं अपने प्लांटर के नीचे भी डालना पसंद करती हूँ। थोड़ी सी पहले कपड़ा रखती हूँ, उसके बाद सॉइल डालती हूँ, सॉइल के ऊपर यही जो बनाया प्लांट, पुराना प्लांट होता है उसको डालती हूँ, फिर अच्छी सॉइल डाल के नया प्लांट लगा देती हूँ जिसमें रूट्स होती हैं। तो ये मैंने जो है इस तरह से अपने कुछ पॉट्स रेडी करे। दोस्तों ये कॉर्सेंट्रा है, इसमें ऑरेंज कलर के फ्लावर आते हैं। तो ये फ्लावर हमारे जो है पानी के संपर्क में आने से इसके जो है नए बीज खुद फूट जाते हैं। तो इसके मैंने ऐसे कहीं से सूखे फूल लाई थी, इनके संभाल दिए थे, उनको मैंने डाल दिया था पॉट में, तो ग्रो हो गए। तो इसके कॉर्सेंट्रा के प्लांट को रिपोर्ट किया मैंने। ये देखिए दोस्तों एक पुराना वॉश बेसिन था, तो इसमें मैंने देखिए जेड लगा दिए हैं। कुछ दिन में ही सारे जेड जो है इसको, क्योंकि जेड की मेरी कटिंग रेडी हो चुकी थी, उन कटिंग को ही इनमें जो है रूट्स हैं, तो कुछ समय के बाद बहुत अच्छी तरह ये फैल जाएंगी।
बिंका के प्लांट तो बहुत सारे मेरे गार्डन में तैयार होते रहते हैं। ये देखिए बिंका मेरे खुद के गार्डन के हैं ये, तो इनमें जो है मेरे इनमें सूख गए थे तो इसमें शिफ्ट कर दिया। तो इस तरीके से देखिए यहाँ बहुत सारे प्लांट को इकट्ठा लगा दिया। ये सब मेरे बिंका के हैं और सब मेरे हाइब्रिड वैरायटी के बिंका हैं। ये बहुत अच्छी, जो जो पॉट खाली होते हैं उनमें मैं इस तरह शिफ्ट करती जाती हूँ। दोस्तों काम तो और भी बहुत सारे करें, मेरा तो गार्डन में काम ही ख़त्म नहीं होता है। एक काम करने चलती हूँ तो मैं सोचती किसी और काम हो कर कुछ और लग जाती हूँ, ढेरों एक के बाद एक निकलता रहता है। तो आपके साथ भी जो लोग Gardening पसंद करते हैं उनको जिनमें Gardening, मुझे तो गार्डन में अगर चार से पाँच छः घंटे भी आप रोक दीजिए मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं करती रहती हूँ, मैं थकती नहीं Gardening काम, बड़ा मुझे आनंद आता है गार्डन में। इन फूलों की खूबसूरती को देख के तो मेरी थकान दूर हो जाती है, तो बहुत सुंदर लगता है। तो इन्हीं फूलों को दिखाते हुए अपना वीडियो समाप्त करती हूँ। ये देखिए मेरी कितनी अच्छी स्वीट पोटैटो वाइन गार्डन के बीचों बीच में लग रही है। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। एंजॉय your Gardening. फिर मिलते किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।